CM हाउस में हुए राजपूत महा सम्मेलन में CM शवरासी चोहान ने राजपूत समाज की कई मांगे मान ली है आपको बता दे कि भुपाल सहित प्रदेश के अलग-अलग शहरों से करीब 15,000 राजपूत समाज के लोग समागम में शाविल हुए है वहीं जहां मुख्य मंत्री ने मंचु से एलान किया कि अनु आभान टेकरी पर रानी पदमावती का समारक बनेगा CM ने इसमारक के लिए भूमी पूजन भी किया जौरान CM ने राजपूत करनी सेना महासचिव सिरेश सिह सूनगरा का स्वागत भी किया है चुनाव से पहले मुख्य मंत्री शिवरा सिंग चोहान सभी वर्गों को साथने में जुट गया है बीते दिन CM हाउस में हुई राजपूत समाच के महासमेलन में CM ने राजपूत समाच की लगभग ज्यादत तर्मागों को मान लिया है मुख्य मंत्री ने मंच से एलान किया है कि मनुआभन टेकरी पर रानित पद्मावत्थी का समारख बरेगा साथ ही CM ने इसमारख के लिए घुमे पूजन भी किया देश के गोर अबेंगी कि वाल अपने ने देश के प्रिकास सिस्थम उप्रेडना स्रोथ उनका जनल देश धुमधाम से मनाएं और इसलिए उजन सार्व जनले कवकास रखा जाएगा और इस बार और हमेशा मनाया जाता है लेकि इस बार और धुमधाम से ऐसा हो जाए कि सारा देश देखता रह जाए और महराज चत्रसाजी महराज की उनका जनल दिन भी उसी देने के तो जराना परताज की जै महराज चत्रसाजी की दूगधाम समरें पर रहत आप कहेंगे के स्वरूब क्या हो सरकार कैसे साथ हो तो भो भी बता दीजिएगा क्योंकि वह सबके हैं गर्व और गौरब हैं देल भट्टी के परियाएं स्वाभिमार के प्रतीक हैं मैं उनके चरणों में 779 करता हूं बीच में ये राजपाल और बागी मिद्र बैठें जब फिल्म आई थी पदमाबत बाद में नाम दिया अगर मद्प देश की धर्ती पर सबसे पहले बैन अगर लगाया था तो मैंने लगाया था मद्प देश की सरकार ने लगा हमका इस फिल्म को नहीं चले लिए अब उस सम पर इस बात इस ले लिए जाएगा कोई चिंता की बाद से इस संबेलन में सीम ने इंद और से राश्टी करनी सेना महासची सुरेज सिंग सोंगरा का स्वागत किया इस मौके पर राश्टी करनी सेना अध्यक्ष सुद्देग सिंग, गोगा मडी, राश्टी कटार, मंत्री अर्विंद भदोर्या, उशा ठापूर, तुकोजी राम, पवार, गुड्डू, राणा और भोपाल सांसत पग्या ठापूर भी मौजूद रही, मागे पूरी होने पर राजपूर समाज के लोगों ने स्लीम का आभार व्यर्त किया